आप एंड होप सब कुछ अच्छा होगा आज हम लेके आए हैं आपके लिए वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल आज हम लेके आए हैं Google Chromecast Original वाला जो आजाता है ऐसे कुछ पैकिंग में आजाता है इसको हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं और आपको दिखाने वाले है कि इसके अंदर क्या क्या इसमें आता है और कैसे हम इसको कनेक्ट करते हैं और कैसे हम इसे ओपरेट करते हैं डिरेक्ली फॉम्योर फोन यह थर्ड जनरेशन आ जाता है ऐसे कुछ आ जाता है इसकी थोड़ा सा हम डीटेल्स दिखा देते हैं प्लीस स्टेए टून देख सकते है की बॉक्स ऐसे कुछ आ जाता है आपके सामने जिसमें आप देख सकते हैं Google Chromecast is printed on the device and Google Chromecast का logo भी यहां पे लगा हुआ है and you can see all these like applications will work in this particular box this is a Google certified device so यहां पे कुछ आप देख सकते हैं यह फुल हटी में प्ले करेगा है HDMI से मिला हुआ है like license and this is the like simple Google Home application download करना है and it will run from that place यहां पे आप Chromecast like built आता है तो आप casting कर सकते हैं directly from your phone to the TV screen mirroring बे आजाती है और casting बे आजाती है तो दोनों ही हम आपको दिखाएंगे कैसे कर सकते हैं all together now means you can connect everything from your phone to the TV and you can enjoy movies, YouTube, photos, everything to your big screen TV so ऐसे कुछ यह box आजाता है and इसको हम unboxing अगर करें तो आपको थोड़ा सा details दिखा देते हैं इसको मैं unboxing करूँगा तो थोड़ा सा इसे time लगने वाला है तो please आप बने रही है unboxing करने के बाद आप देख पाएंगे like Google की यह device आजाती है ऐसे कुछ so इसको हम device को निकाल लेते हैं पीछे की बात करें तो पीछे ऐसे कुछ HDMI like license licensed वो आजाता है and यहाँ पे कुछ buttons आजाते हैं यह reset button आजाता है इनकेस आपका device कुछ दिक्कत करें then you can use this device to reset और यहाँ पे हम इसमें की केबल लगाके इसमें power दे सकते हैं there is an LED light भी आजाती है यहाँ पे so यह device ऐसे कुछ आजाती है यह USA इंडिया में नहीं बनती है यह devices so यह बाहर से आती है यह USA की device है so आप यह देख सकते हैं ऐसे कुछ यह device आजाती है और यहाँ पे आप देख सकते हैं power switch आजाता है यह देख सकते हैं आप ऐसा कुछ power adapter आडाप्टर आपका आजाता है और details में जाएंगे तो हम यह देख सकते हैं यहाँ पे इसकी cable आजाती है cable काफी अच्छी quality की है यह आप देख पाएंगे like हम बात करेंगे quality तो quality तो chromecast में original वाले में ही आपको मिलेगी like आप cable की quality भी देखेंगे तो this is a very fine cable आप देख पाएंगे so device costly भी आती है इसलिए because यह आपको quality भी वैसे ही देने वाला है कुछ user manual भी आजाते हैं इसमें आप देख पाएंगे let's get started guide आजाती है and एक user manual भी आजाता है कैसे आप safety के साथ इसे इस्तमाल कर सकते हैं so box में आजाती है यही चार चीज़े total आजाती है user manual and these are the two adapter and this is the chromecast device जिस पे G बना हुआ है logo and this is the cable इसको हम connect करेंगे अपने TV से आप देखते रही है बने रही है हमारे साथ इसे बारे में थोड़ा सा हम बता देते हैं like जैसे ही google chromecast यह आप देख सकते हैं G लिखा हुआ है and the device is connected right now with the HDMI extender जो TV के पीछे लगा हुआ है so यह connected है इसी की cable से और इसी के power adapter से जैसे ही हम switch को on करते हैं first we have reset the box like हमने इस chromecast device को reset कर दिया है so reset करने का logic यही है कि हम यह reset button हमने प्रेस किया है we can hold this down to reset the device so और यहाँ पर light देख सकते हैं you can see there is a light also coming in the device so यहाँ पर जो reset button दिया हुआ है आप इस device को reset करने के लिए यह button यूज़ कर सकते हैं और आप देख सकते हैं when you are connecting this device with your TV so आपके पास ऐसे कुछ हो जाता है chromecast.com slash help और आप यह वाली application डाउनलोड करेंगे from the Google Play Store और यह Chromecast device का नेम आजाता है you can see this name of the device so ऐसे कुछ आप देख पाएंगे और यहाँ पर हमारे बास phone आजाता है Samsung का phone और जिसमें हम आपको दिखा देते हैं like Google Home device का हमने application यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है so if we are going to click on this this particular application हमें option आ रहा है devices का we can click on this जब हम यहाँ पर click करते हैं you can see like we can get the option of add device so यहाँ पर हम click करेंगे तो new device पर click करेंगे यहाँ पर हम click करेंगे then looking for devices आ चुका है so once we are clicking on this we can get this option so यहाँ पर जैसे ही हमें Chromecast found ऐसे कुछ आ रहा है we would like to यहाँ पर आप देख सकते हैं same device हमें found हो गई है यह जो आ रही है 4638 यहाँ पर देख सकते हैं so हमें यह device found हो गई है and now we can click on yes क्या यही device है हमने yes click किया और यहाँ पर connect हो गया है आपका device आपके phone से so ऐसे कुछ आपकी device connect हो जाएगी आपके phone से once it is connected आपका wifi भी connect हो जाएगा आपके इसी device से और आप जो है देख पाएंगे यह देख सकते हैं L5S4 is printed on the device so now this is going to set this device आपकी यह जो chromecast dungle है इसको set कर देगा as per your phone phone के हिसाब से यह set कर देगा and then you can watch everything directly from your phone to the TV इसमें casting का मतलब दो option आजाते हैं इसके अंदर आप casting में मतलब अपने screen mirroring भी use कर सकते हैं and you can also go ahead and you can use this आप देख सकते हैं yes हमने click कर दिया है and we can click this and हम कोई भी नाम इसमें देख सकते हैं like हम backdoor नाम दे देते हैं next कर देते हैं यह हमने select कर दिया है like wifi अपना जो जिस से connected है and this is asking for the password password is important for this so please stay tuned हम इसमें password डाल देते हैं so यह हम password थोड़ा सा hide कर देते हैं what is my password so हम इसमें wifi setting okay हम यह देख लेते हैं हमने password डाल दिया है we can hit the connect option and ऐसे कुछ आपका यह connect हो जाएगा wifi network password okay हम password फिर से डाल देते हैं so password में थोड़ा problem आ रहा है तो एक second वेट कर लीजे so password हमने जैसे ही डाल दिया है यह देख सकते हैं आप password डालते ही आप यहां पे connect पे click करेंगे and this is going to connect your phone directly with your chromecast device like phone का wifi जो phone में wifi connected था वही connect हो जाएगा आपके chromecast device से so ऐसे कुछ आप use करने वाले है अपने device को like chromecast device को as per your phone so phone is doing the same thing and this device is also doing the same thing और यहां पे automatic जैसे यह google certified device है तो automatically यह update होगा and update होने के बाद it will run and you can cast everything directly from your phone to the TV so like casting तो हम नहीं करके मतलब हम आपको यह दिखा देंगे कि आप screen mirroring कैसे कर सकते हैं आप casting कैसे कर सकते हैं कैसे इसका use कर सकते हैं वो इसी वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं रिस्टार्ट हो रहा है यह device रिस्टार्ट हो रहा है यह original Google Chromecast आजाता है so definitely costly तो यह आने वाला है because of the you know यह original आजाता है original कोई भी certification वाली device आजाती है तो वो costly इसलिए आती है because they have to do some license part of the process so license part of the process में like पैसा भी लगता है that is why these devices are costly so इसलिए यह costly आजाता है और आप इसको भी buy कर सकते है because this is one of the good device जहां पे आपको quality मिलने वाली है यहां पे आपको जो यह normally हम Chromecast यूज करते हैं उसमें आपको कई बार ऐसे दिक्कत आजाती कि अटक अटक के चल रहा है या ऐसे चल रहा है वैसे चल रहा है तो वो सारी दिक्कते आपको ठीक होने वाली है original Google Chromecast में so original Google Chromecast को हम recommend इसलिए कलते है because यह एक certified device होती है and you can watch everything directly from your phone to the TV so इसके अंदर जैसा हमने बताया दो चीज़े आजाती है one is the screen mirroring and second one is the casting so casting is also like the way how you can watch everything from your phone to the TV and you can turn off the screen and you can go ahead and you can use that so like this way you can go ahead and you can use your phone also so आप देख सकते हैं अपडेटिंग, Chromecast अपडेट हो रहा है automatically and this device is going to start like this way so Google का logo आ जाता है and once it is like coming up in start we can show you like how we can connect from our phone to the TV phone से TV में हम कैसे connect कर पाएंगे so आप देख सकते हैं almost done हो चुका है and यह finished setup ओके यह बोल रहा है आप finish कर दिये setup ओके so यह यहाँ पे still it is showing like update यह दिखा रहा है 3-4 minutes यह दिखा रहा है so हम इसे complete करते हैं then we will continue with the video after completing the setup setup complete करने के बाद we are going to just open the home application again home application open किया है and we can go to the devices devices में हम जाते हैं and we found the device backdoor TV हमने मिल गया है so हम यहाँ पे click करते हैं and click करने के बाद there are two options cast my screen यह option आ जाता है यह आप देख सकते हैं and इस पे हम click करते हैं and click करने के बाद cast screen पे हम click कर देते हैं and we can get the option start now start now पे click कर देते हैं so जैसे हमने click किया आप देख सकते हैं screen mirroring हो रही है like whatever we will do in the phone it will come up on the TV so this is the way how you can go ahead and you can watch anything directly from your phone to the TV यह हो जाती है screen mirroring screen mirroring में आप ऐसे कुछ देख सकते हैं like you can watch directly from your phone to the TV YouTube की हम बात करें तो हम जैसे home पे आजाते हैं तो आप देख सकते हैं like we can get there is a button on the top like casting का button आजाता है so this casting button is important हम थोड़ा सा दिखा देते हैं आपको यह जो casting का button है this button you can find on all the Google certified applications में so अगर इस पे हम click करते हैं then we got this back door TV screen mirroring so अगर हम यहाँ पे ऐसे click करते हैं आपको थोड़ा सा हम दिखा देते हैं so अगर हम यहाँ पे ऐसे ही आ रहा है so back door यहाँ पे click करते हैं then this is going to cast everything from your phone to the TV but you can turn off the screen and it will continue like that so अगर हम बात करें हमारी कुछ एक वीडियो की so हम अगर बात करें कुछ वीडियो की जैसे हम अपनी ही वीडियो चला के आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं like your channel में चले जाते हैं तो देखेंगे आप जैसे कुछ हम इस पे हमने click किया वीडियो पे and we got the option of play play का button हम दबाते हैं ऐसे कुछ and आप देख पाएंगे like we can watch this in the TV so आप देख सकते हैं like हमारा जो है content वो आपको सामने देख रहा है so this is the way how you can run your things from like any video from your phone to the TV आप देख सकते हैं अगर हम इस screen को भी बंद कर देंगे continuously ये video चलती रहेगी so this is called casting directly from your phone to the TV ये आपको screen mirroring and screen casting जैसे मैं बता रहा था and I can pause this also अगर हम बात करें इसकी तो हम एक बर इसको खोल देते हैं अगर हम pause करने की बात करें तो हम pause यहां से कर सकते हैं so आप देख सकते हैं like we can pause this, we can play this but the thing is it is completely like wireless remote की तरह काम करेगा आपका phone so अगर हम बात करें इसको play की तो play हो जाता है अगर हम आगे करने की बात करें weekend हम इसको आगे भी कर सकते हैं like this way you can go ahead and you can use your phone just like as a remote remote की तरह आप इसे इस्तमाल कर सकते हैं so guys अच्छी चीज़ यह है कि casting is better than the screen mirroring because हम इसमें battery like हम phone की battery हम जो है वो बचा सकते है so phone की battery आपको बचानी है अगर तो आप यह option यूज़ कर सकते है like e वाला option जो हमारे phone में उपर आता है so इस चीज़ को आप यूज़ कर सकते है so यह available है only only google chromecast original वाला जो आता है so हम तो recommend करेंगे कि आप original के साथ जाए because this is the only way how you can use the casting option screen mirroring is also coming in the like little जो कम कोस्ट की devices आती है like chromecast जैसे हम आपको example दिखा देते हैं like please wait बात करते हैं कुछ copy devices की like these are the copies of for screen mirroring screen mirroring की copy like google chromecast जो हमने बात करी आप से so google chromecast की copy आ जाती है यह चीजे यह चीजे आपको अलाव करती है you can watch everything directly from your phone to the tv लेकिन इसमें phone की screen भी काम करेगी and tv की screen भी काम करेगी so both screens are working so screen mirroring अगर आपको only screen mirroring चीए you can go with these devices but if we are talking about the quality quality will come in this one so quality तो उसी में आने वाली है but on the other side only for screen mirroring you can buy these devices also so आप screen में जो चलाएंगे वो आपके tv में नजार आएगा so यह devices भी आ जाती है like यह काफी सस्ती devices आ जाती है 700, 800, 900 रुपे के आसपास की devices आ जाती है यह तो 400, 500 रुपे की device आ जाती है यह 600, 700 की device आ जाती है यह आपके 800, 900 रुपे की device आ जाती है ऐसे कुछ आप बाई कर सकते है but यह वाली device आपको 5,000 से 3,000 रुपे के बीच में मिलेगी क्योंकि यह certified है and this is licensed device आ जाती है so guys अगर आपको कुछ डाउट है you can contact us anytime and you can let us know what is your confusion in buying any product like this okay guys so please like, share and subscribe our video and अगर आपको कुछ अच्छा लगता है या बुरा लगता है तो please हमें बताईएगा because we are eagerly want to know what changes we can do in making our videos and in doing something new differently in our channel so thank you so much and please like, share and subscribe thank you आपको कुछ आपको आपको कुछ बुराईगा कुछ विंग कुछ आपको कुछ रहता है